आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि पूर्ण प्रतियोगिता किसे कहते हैं या पूर्ण प्रतियोगी बाजार किसे कहते हैं, उसकी कौन कौन सी विशेषताएं होती हैं या उसकी कौन कौन सी दशाएं होती हैं, या पूर्ण प्रतियोगिता बाजार के लिए कौन कौन सी शर्तों का होना आवश्यक है जिससे कि हम यह कह सकें कि यह पूर्ण प्रतियोगी बाजार है या इसे पूर्ण प्रतियोगिता कहते हैं। तो पूर्ण प्रतियोगिता को समझने से पहले यह जानना भी जरूरी है कि बाजार किसे कहते हैं। तो बाजार को मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं, इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी आप उसको देख सकते हैं। तो इस सिलसिले को मैं आगे बढ़ाऊं इससे पहले कमेंट सेक्शन में आपको एक प्रश्न का उत्तर देना है। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, सही उत्तर आपने ए और या बी लिखकर देना है। तो मैं बात कर रहा हूं पूर्ण प्रतियोगिता की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बाजार किसे कहते हैं। तो बाजार का जो अर्थ है, हम सामान्य रूप से क्या ले लेते हैं कि जहां पर कुछ दुकानें होती हैं और जहां पर हम वस्तुओं को क्या करते हैं, खरीदते हैं और दुकानदार क्या करते हैं, बेचने का काम करते हैं, उसे हम बाजार कहते हैं। लेकिन इकोनॉमिक्स में, अर्थशास्त्र में जो बाजार का अर्थ होता है वह व्यापक होता है, उसका जो अर्थ होता है वो विस्तृत रूप में लिया जाता है। तो बाजार किसे कहते हैं? तो बाजार अर्थशास्त्र में उस समस्त क्षेत्र को कहते हैं कि जहां पर किसी वस्तु के क्रेता और विक्रेता क्या होते हैं, फैले हुए होते हैं। उस समस्त क्षेत्र से, अर्थात क्षेत्र छोटा नहीं होता है, क्षेत्र बहुत बड़ा विशाल होता है कि जहां पर वस्तु के क्रेता और विक्रेता फैले हुए होते हैं और वस्तु को क्या करते हैं, क्रय और विक्रय करते हैं। दुकानदार उसको बेचते हैं और ग्राहक उसको क्या करते हैं, खरीदते हैं। और जो वस्तु बेची जाती है उसका जो प्राइस होता है, जो मूल्य होता है, जो कीमत होता है, वह एक ही होता है। माना कोई वस्तु है एक्स और उसका प्राइस है पचास रुपया, तो पूरे मार्केट के अंदर जहां जहां वो बिक रहा है उसका मूल्य क्या होगा, पचास रुपया ही होगा। अब बात करते हैं पूर्ण प्रतियोगिता किसे कहते हैं। तो पूर्ण प्रतियोगिता को इंग्लिश में कहते हैं Perfect Competition. तो Perfect Competition या पूर्ण प्रतियोगिता या इसी को कहते हैं पूर्ण प्रतियोगी बाजार। तो सबसे पहले यहां पे जानते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता की परिभाषा होती क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो डेफिनेशन है कि बाजार की वो है स्थिति कि जिसमें क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या क्या होती है, बहुत अधिक होती है, मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा होती है, तथा वस्तु की एक समान कीमत होती है। अर्थात मार्केट के अंदर जो भी वस्तुएं हैं बेची जाती है उस समय उसकी कीमत एक ही होती है। कि जैसे मैंने पहले भी इसका उदाहरण बताया है अब इसको हम और भी सामान्य भाषा में समझते हैं इसकी विशेषताओं के आधार पर, इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं या इसके लक्षण हैं, इस आधार पर हम ये समझेंगे कि पूर्ण प्रतियोगिता किसे कहते हैं। क्योंकि विशेषताएं तो हमने एक से लेकर ग्यारह तक लिखी हुई है, ओके, लेकिन इन्हीं विशेषताओं का यदि निचोड़ कर लें तो वह क्या बन जाएगी, वह डेफिनेशन बन जाएगी, परिभाषा बन जाएगी और विशेषताएं उसका विस्तृत रूप को बतलाती हैं। तो सबसे पहले पूर्ण प्रतियोगिता या पूर्ण प्रतियोगी बाजार की कौन सी विशेषता होती है? तो नंबर एक है क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या। संख्या की बात की जा रही है कि क्रेता, क्रेता कौन होते हैं? बायर्स, और विक्रेता होते हैं सेलर। क्रेता कौन है? हम हैं जो किसी वस्तु को परचेज करते हैं, क्रय करते हैं। और विक्रेता कौन है? सेलर है, जो दुकानदार है, जो वस्तुओं को बेचने का काम करते हैं, वो विक्रेता कहलाते हैं। तो जो पूर्ण प्रतियोगिता होती है उसमें क्रेताओं और विक्रेताओं की जो संख्या होती है वो बहुत अधिक होती है। ऐसा नहीं है कि चार दुकानदार हैं बैठे हुए हैं या चार फर्में हैं और वस्तुओं को लेने वाले भी दस पंद्रह हैं। यहाँ पर जो क्रेता या विक्रेता होते हैं उनकी संख्या हजारों में होती है। क्या होती है? हजारों में होती है। तो ये पहली विशेषता हो गई पूर्ण प्रतियोगिता की। ओके, इसको बिल्कुल भली भांति याद करना है क्योंकि जो ये पूर्ण प्रतियोगिता है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इकोनॉमिक्स का। तो यदि हम इसकी विशेषताओं को याद कर लेंगे, उसको समझ लेंगे, तो फिर हमें आगे चलकर इकोनॉमिक्स में कहीं भी दिक्कत नहीं होने वाली है। दूसरा है बाजार का पूर्ण ज्ञान। बाजार का पूर्ण ज्ञान किसको होता है? अर्थात जो बाजार में वस्तु को लेने के लिए जाता है, जो क्रेता है और जो विक्रेता है, उसको बाजार का पूर्ण ज्ञान होता है। अब बाजार में जो क्रेता है वो किस चीज को लेने के लिए जाता है? जब हम बाजार में जाते हैं तो बाजार में हम वस्तु को लेने के लिए जाते हैं, खरीदने के लिए जाते हैं जिसकी हमें जरूरत है, और दुकानदार उन्हीं वस्तुओं को रखते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो क्रेता है उसको पता रहता है कि बाजार में वस्तु की कीमत कितनी है, कहां कहां वस्तु बेची जा रही है, कितनी कीमत पर बेची जा रही है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसका रंग क्या है, गुण क्या है, ठीक है, सब कुछ क्रेता को पता रहता है। ओके, और जो विक्रेता होता है, बेचने वाला, जो फर्म होती है, जो दुकानदार होते हैं, उनको भी नॉलेज रहता है कि हमारी जो वस्तु है जिसकी हम सप्लाई कर रहे हैं, जिसको हम बेच रहे हैं, उसकी कितनी मांग है, और जो क्रेता है उसको भी पता है कि बाजार में सप्लाई कितनी है। तो डिमांड और सप्लाई दोनों चीजों का ज्ञान किसको होता है? क्रेताओं और विक्रेताओं को होता है। इसलिए कहा गया बाजार का पूर्ण ज्ञान। ओके, दूसरी विशेषता हो गई। तीसरा है वस्तु का एक समान या समरूप होना, अर्थात मार्केट के अंदर जो वस्तु बेची जाती है वो कैसी होती है? एक समान होती है। रंग, रूप, आकार, स्वाद में खाई जाने वाली वस्तु है तो स्वाद भी उसका टेस्ट एक जैसा ही होगा। ओके, यदि कलर वाली है तो एक ही जैसा कलर होगा। जितने भी बेचने वाले दुकानदार हैं, ठीक है, पूर्ण प्रतियोगिता में यही मान लिया जाता है कि जो वस्तु होती है वो जितने भी फर्में वस्तु को बेचने का काम करते हैं, जितने भी दुकानदार हैं वस्तुओं को बेचने का काम करते हैं, वो एक समान वस्तु को बेचने का काम करते हैं। जैसे मेरी ये स्वेटर पहन रखी व्हाइट, ठीक है, और बाजार में यह बिक रही है तो ठीक है, तो सभी फर्मों के पास, सभी दुकानदारों के पास ऐसे ही स्वेटर होगी हाफ वाली, कलर भी यही होगा, साइज भी क्या होगा, यही होगा। ओके, ये मान लिया जाता है इसमें, किसमें? पूर्ण प्रतियोगिता में। ओके, अगला आता है कीमत समान होना। पूर्ण प्रतियोगी बाजार में जो वस्तु बेची जाती है किसके द्वारा? विक्रेता के द्वारा, और जो वस्तु क्रेता के द्वारा, ग्राहक के द्वारा खरीदी जाती है उसका मूल्य एक समान होता है। सभी फर्में जो होती हैं वस्तु क्या होती है, एक ही प्राइस पर बेचने का काम करती है, एक ही मूल्य पर बेचने का काम करती है। अगला आता है पांचवा, उत्पत्ति के कारक, या इसको हम कहते हैं साधन भी कहते हैं। ये क्या होते हैं? पूर्ण गतिशील होते हैं। अब जो उत्पादन के साधन हैं वो कौन कौन से हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उत्पादन के साधन हैं भूमि, श्रम, पूंजी और साहस। इन्हीं साधनों की सहायता से उत्पादक क्या करता है? वस्तुओं का उत्पादन करता है। यदि फसल का उत्पादन करना है, अनाज का उत्पादन करना है, तो सबसे पहले क्या चाहिए? भूमि चाहिए, उसमें काम करने के लिए श्रमिक चाहिए, उसमें काम करने के लिए श्रमिक चाहिए, और श्रमिकों और भूमि का किराया देने के लिए पूंजी चाहिए। ठीक है, बीज खरीदना है, खाद लेना है, सिंचाई करनी है, या और भी चीजें हैं वो लेनी है, उसके लिए पूंजी का होना बहुत जरूरी है। और जो फसल का उत्पादन कर रहा है वो कौन कहलाता है? वह साहसी ही करता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर बताया जा रहा है कि उत्पत्ति के जो साधन या कारक होते हैं वो पूर्ण गतिशील होते हैं। पूर्ण गतिशील होने का मतलब है या मीनिंग है कि वह बाजार में जब तक रहना चाहें तो रह सकते हैं। ओके, बाजार में जब तक रहना चाहें अर्थात वस्तुओं को जब तक बेच रहे हैं तब तक रह सकते हैं, या उसको छोड़कर दूसरी जगह जा सकते हैं। ठीक है, एक फैक्ट्री से छोड़कर, एक फर्म को छोड़कर वो दूसरी फर्म में जा सकते हैं। इतनी बात समझ में आ रही है कि व्यक्ति यदि वस्तु को बेचने का काम फर्म में दिल्ली में कर रहा है, उसको लगता है कि मुझे यहाँ ठीक नहीं लग रहा है, मुझे लाभ नहीं हो रहा है, तो वो मेरठ आ सकता है, वो हैदराबाद जा सकता है। तो इस प्रकार से उत्पत्ति के जो साधन हैं वह क्या होते हैं, पूर्ण गतिशील होते हैं, ठहराव नहीं होता है, वो जहां जाना चाहिए वहां जा सकते हैं। जैसे श्रम है, ओके, मजदूर है, जो फर्म है वो यहाँ पर नहीं बेचना चाहती है दिल्ली में, उसने कहा मुझे यहाँ पे बेनिफिट नहीं हो रहा है, अब मैं ऐसा करता हूँ कि मैं बम्बई चलता हूँ, मुंबई चलता हूँ, वहां चला जाए, मुंबई वाला दिल्ली आ सकता है। ओके, तो इस प्रकार से उत्पत्ति के साधनों को यहाँ पर पूर्ण गतिशील माना गया है। ठीक है, वो जहां चाहे वहां जा सकता है। ठीक है, और जहां जा सकता है वहां से फिर पूरा वापस भी आ सकता है। अगला आता है फर्मों का स्वतंत्र प्रवेश और बहिर्गमन, यानी कि जो फर्में होती हैं जो वस्तुओं को बेचने का काम करती हैं, जो वस्तुओं को बेचने का काम करती हैं, फर्में जो सेवाओं को देने का काम करती हैं, वो क्या करती हैं, वो बाजार में आ सकती हैं, फ्री एंट्री है उनकी। ठीक है, उनको लगता है कि बेनिफिट हो रहा है, बाजार में लाभ हो रहा है, तो फर्में आएंगी। ओके, और फर्मों को लगता है कि बेनिफिट नहीं हो रहा है, मार्केट में घाटा हो रहा है, तो वह आउट भी हो सकती है, एग्जिट भी कर सकती है। ठीक है, तो फर्म बाजार में स्वतंत्र रूप से आती हैं, यदि उनको लाभ होता है तो बनी रहेंगी मार्केट के अंदर, वस्तुओं को बेचती रहेंगी, और घाटा लगता है तो क्या कर सकती हैं, दूसरी जगह भी जा सकती है, एग्जिट कर सकती है। ओके, अगला आता है यातायात व्यय न होना। पूर्ण प्रतियोगिता में यह मान लिया जाता है कि जो वस्तु बेची जा रही है उस पर कोई भी ट्रांसपोर्ट कॉस्ट नहीं आती है, उसका यातायात व्यय क्या होता है, शून्य होता है। यानी कि दिल्ली से कोई वस्तु यदि मेरठ में बेची जा रही है तो दिल्ली से मेरठ किसमें आएगी वस्तु, हवा में थोड़ी आएगी, किसमें आएगी, ट्रक में आएगी। ट्रक वाला क्या लेगा, किराया लेगा, भाड़ा लेगा। ओके, लेकिन यहाँ पे क्या मान लिया जाता है कि यातायात व्यय नहीं होता है, कोई चार्ज नहीं लगता है। अब इसका कारण बताया जाता है कि जो फर्में होती हैं वो क्या होती है, आसपास ही होती हैं, उसके क्रेता विक्रेता भी आसपास ही होते हैं, इसलिए किसी भी प्रकार का परिवहन व्यय नहीं आता है। और जब परिवहन व्यय नहीं आता है तो कीमत भी क्या होगी, एक समान ही आएगी। और यदि पता चला कि दिल्ली की वस्तु एक मेरठ में बेची जा रही है, एक देहरादून में बेची जा रही है, एक हैदराबाद में बेची जा रही है, तो प्राइस क्या करेगा, अलग अलग करेगा। जो नजदीक होगा, ठीक है, फैक्ट्री के, तो उसका कॉस्ट कम होगी, ठीक है, जो जितनी दूर जाएगा उसका भाड़ा उतना ज्यादा पड़ेगा और इस प्रकार से वस्तु का दाम भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या बोला गया है कि यातायात व्यय न होना, किसी प्रकार का ट्रांसपोर्ट कॉस्ट नहीं होता है, क्योंकि फर्में आसपास होती हैं, उनके ग्राहक भी आसपास होते हैं। ओके, अगला आता है फर्मों का उद्योग में बड़ी संख्या में होना। जो फर्में होती हैं वो उद्योग में बहुत बड़ी संख्या में होती है। तो इसके यहाँ पर उदाहरण के द्वारा समझ लेते हैं कि माना कि कोई उद्योग है, ये हमारे पास उद्योग है, इस प्रकार से फर्में A B C D E F G, एक उद्योग की बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि एक ही उद्योग नहीं होता है कि जो किसी वस्तु को बनाने का काम करता है, उसी वस्तु को बनाने वाले कई उद्योग होते हैं। ठीक है, तो हमने देखे यहाँ पे देखिए कि ए फर्म है, बी फर्म है, सी फर्म है, डी फर्म है, ई फर्म है, एफ फर्म है, जी फर्म है। ओके जी, दूसरा उद्योग भी ले लेते हैं, दूसरी इंडस्ट्री लेते हैं। ठीक है, उसमें भी क्या है, बहुत सारी फर्में हैं। ठीक है, जैसे हमने कहा हजारों की संख्या में होती हैं। जी फिर हो गया, ठीक है, H I J K L M N O P Q। अब यहाँ देखिए उद्योग है, ठीक है, अब ये उद्योग जो काम करता है या किस वस्तु को बनाने का काम करता है, कि माना कि यहाँ पे बात की जा रही है, ये बनाते हैं टॉर्च, हिंदी में लिखा जाता है टार्च। ओके, टॉर्च, जिससे कि क्या निकलती है, रोशनी निकलती है, रात में देखने का काम करता है। किसान भाइयों की इसको बहुत जरूरत पड़ती है, ठीक है, कि जब उनको खेतों में जाना पड़ता है रात में, किसके लिए, जानवरों को, भाई फसल को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा है, या पानी देना फसलों को रात में जाता है, खेती काटनी है तब भी टॉर्च की जरूरत पड़ती है, हमें भी जरूरत पड़ती है छोटे मोटे कामों के लिए यदि लाइट चली जाती है तो। माना कि इस उद्योग में भी टॉर्च बन रही है और यहाँ पर भी टॉर्च बन रही है। ओके, तो देखिए टॉर्च तो यहाँ बन रही है। ओके, अब फर्म क्या करेंगे, जैसे ए बी सी डी इस प्रकार से लेके दूसरा उद्योग, ये भी टॉर्च बना रहा है, ये भी टॉर्च बना रहा है, और जैसे हम पहले भी बता चुके हैं, टॉर्च जो होगी उसका जो रंग होगा, आकार होगा, वो कैसा होगा, एक समान होगा, चाहे वो यहां बने और चाहे यहां बने। ये मेरे हाथ में टॉर्च है, तो देखिए ये टॉर्च व्हाइट रंग की है। ओके, इसमें एक डोरी भी लगी हुई है। ओके, इसमें तीन सेल लगे हुए हैं, ठीक है, एल ई डी वाली है। तो कुल मिलाकर कहने का मीनिंग है कि जब ये उद्योग भी और ये उद्योग भी क्या करेगा, टॉर्च बनाएगा, तो टॉर्च एक समान होगी। जैसे हमने यहाँ पे कहा कि वस्तु का समरूप होना, वस्तु एक जैसी होगी, ठीक है, रंग में, गोलाई में अर्थात आकार में, ठीक है, प्रकार में, लाइट देने में, कितने सेल इसमें लगेंगे, ये सारे के सारे फीचर जित तथा मैं यहाँ पे दो उद्योगों का उदाहरण दे रहा हूँ और उसके नीचे जितनी फर्में हैं इसी टॉर्च को बेचने का काम करेंगे, ठीक है। तो ये कैसी बताई जा रही है कि ये होमोजीनियस होनी चाहिए, एक ही जैसी होनी चाहिए। और जब वस्तु एक ही जैसी होगी, ठीक है, तो उसका प्राइस भी क्या होगा, एक ही होगा। और यदि भिन्न भिन्न होगी तो प्राइस अलग हो जाएगा। यदि बड़ी टॉर्च होगी, ठीक है, तो उसका प्राइस बढ़ जाएगा। और यदि टॉर्च आधा हो गई, अर्थात दो सेल वाली हो गई, एक सेल वाली हो गई, तो उसका प्राइस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसलिए कहा जाता है कि वस्तु एक समान होगी, जब वस्तु एक जैसी होगी तो उसका प्राइस भी क्या होगा, एक समान ही होगा। तो मैं उदाहरण दे रहा हूं यहाँ पे कि उद्योग एक है, उद्योग दूसरा है, यहाँ पे टॉर्च बनाई जा रही है, फर्में हैं बहुत सारी, A B C D E F G और इधर भी लिखी हुई है। तो ये फर्में क्या कर रही हैं, ये टॉर्च बेचेंगी मार्केट के अंदर, ठीक है, लेंगी कहाँ से, उद्योग से, यहां से आएगी टॉर्च, ठीक है। तो समझ लीजिए ये दुकानदार है, ए बी सी डी, इस प्रकार से मार्केट के अंदर बहुत सारे दुकानदार हैं, बहुत सारी फर्में हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर वस्तुओं को परचेस करते हैं और ये बेचने का काम करते हैं। तो फर्में क्या होती हैं, हो सकता है ये फर्में फर्मों का कुछ पैसा उद्योग में लगा हो सकता है, इनका शेयर हो सकता है, या ये सीधे उद्योग से माल भी खरीद सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से बहुत सारी फर्में, जैसे टॉर्च का उदाहरण दिया कि बनाने वाला उद्योग है, बनाने वाला उद्योग है और बेचने वाली फर्में हैं। तो कई फर्में होती हैं, हजारों की संख्या में फर्में होती हैं कि जो टॉर्च को बेचने का काम कर रही है, जैसे मैं यहाँ पे उदाहरण में बता रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पे आ गया फर्मों का उद्योग में बड़ी संख्या में होना। तो जब क्या होगी, फर्में बहुत ज्यादा होंगी, ठीक है, एक दुकानदार यहाँ बैठा, एक यहाँ बैठा, एक बैठा, यहाँ बैठा, यहाँ बैठा, इस प्रकार से बैठे हुए हैं, तो ठीक है। ऐसे में यदि व्यक्ति क्या गया, टॉर्च लेना है उसको, ए के पास वही टॉर्च है, बी के पास भी वही, सी के पास भी, सबके पास क्या है, टॉर्च एक जैसी है, ठीक है। अब प्राइस भी क्या होगा, एक जैसे होगा। ओके, अब जो ए प्राइस पे बेच रहा है तो बी वाले का भी होगा, सी वाले का भी होगा, डी वाले का होगा, ठीक है। इस प्रकार से सबका प्राइस एक जैसा ही होगा। कोई इस प्राइस अर्थात जो प्राइस क्या है, माना कि प्राइस निर्धारित है सौ रुपया, ठीक है, टॉर्च का, तो सबके पास टॉर्च सौ रुपये में ही मिलेगी, ठीक है। अगला आता है दीर्घकालीन विचार। जो पूर्ण प्रतियोगिता का विचार है वो कैसा है, दीर्घकालीन, लॉन्ग पीरियड में लागू होता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आज कल परसों नहीं, बरसों की बात हो रही है इसमें, बरसों की बात हो रही है कि यह दीर्घकालीन विचार है, ठीक है।
कि जहां पर क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होगी, ठीक है, बाजार का उनको पूर्ण ज्ञान होगा, वस्तुओं का एक समान या समरूप होना, ठीक है, कीमत समान होना, उत्पत्ति के साधनों का गतिशील होना, ठीक है, फर्मों का स्वतंत्र प्रवेश और बहिर्गमन होना, ठीक है, यातायात व्यय न होना, फर्मों का उद्योग में बड़ी संख्या में होना, ठीक है। तो इस प्रकार का जो विचार है ये ये कैसा है? दीर्घकालीन विचार है। अगला आता है दसवां, काल्पनिक प्रतियोगिता। ये जो विचार है, जो ये बातें बताई जा रही हैं, एक काल्पनिक विचार है, कल्पना की गई है कि पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की ये ये कंडीशन होनी चाहिए, उसे हम पूर्ण प्रतियोगिता बाजार कहेंगे। ओके, तो कैसा बाजार है ये? दीर्घकालीन बाजार है, काल्पनिक बाजार है, काल्पनिक प्रतियोगिता है। ओके, जिसकी कल्पना की गई है, वास्तविक जगत में इस प्रकार का बाजार देखने को नहीं मिलता है। अगला आता है मांग पूर्णतः लोचदार होती है। जो उत्पादक होता है, अर्थात जैसे मैंने बात की यहाँ पे टॉर्च को बेचने वाला है, तो उसकी जो वस्तु है, फर्म जो बेच रही है, इन वस्तुओं की जो मांग है, ठीक है, वो कैसी होती है? पूर्णतः लोचदार होती है। पूर्णतः लोचदार होने का अर्थ है वस्तु है सौ रुपये की, ओके, तो प्राइस वही रहेगा, मूल्य वही रहेगा, और वस्तु की मांग इसी प्राइस पर घट भी सकती है और बढ़ भी सकती है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हुआ पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषताएं। पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषताओं को समझने के बाद अब इसको हम एक रेखा चित्र के माध्यम से समझते हैं कि बाजार में जो कीमत है उसका निर्धारण कैसे होता है, जो उद्योग है वह उस कीमत का निर्धारण कैसे करता है कि जिस वस्तु को वह बेचता है, और दूसरा कि जो बेचने वाली फर्म है उसका जो मांग वक्र है, उसका जो मांग वक्र है वह पूर्णतः लोचदार क्यों होता है। तो इसके लिए एक डायग्राम का उदाहरण लेते हैं। तो डायग्राम बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस प्रकार से यहाँ पे Y, O और X, इस प्रकार से हम डायग्राम बनाने के लिए टू एक्सिस यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे मांग और पूर्ति, ठीक है, मांग और पूर्ति। किसकी बात की मैंने, जैसे हम टॉर्च की बात कर रहे हैं, टॉर्च की, ठीक है, कि और यहाँ पे आ जाएगा कीमत, या इसको हम मूल्य प्राइस जो भी कहते हैं, इस प्रकार से देखिए। तो पूर्ण प्रतियोगिता में होता क्या है कि बाजार में वस्तु का जो मूल्य होता है वो मांग और पूर्ति की सापेक्षिक शक्तियों के द्वारा होता है। अर्थात कीमत को निर्धारित करने वाली दो शक्तियां होती हैं, दो कारक होते हैं कि जो कि वस्तु के मूल्य को तय करते हैं। एक आता है मांग और दूसरा आता है पूर्ति। तो यहाँ पे हम सबसे पहले मांग वक्र को ड्रॉ करेंगे। ओके, ये हो गया हमारा डी डी, और यहाँ से ऊपर की तरफ हम क्या करेंगे, अपना सप्लाई कर्व क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। अब दोनों जहां पर एक दूसरे को काट रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे के बराबर हो रहे हैं, यहाँ हो गया ई बिंदु, यहाँ से नीचे एक लाइन खींची और यहाँ पर हो गया एन, अर्थात ओ और एन क्या होगी, यहाँ पर मांग और पूर्ति दोनों क्या हो गई, बराबर हो गई। तो जहां पर मांग और पूर्ति बराबर होगी वहां पर वस्तु का संतुलित मूल्य, इक्विलिब्रियम प्राइस क्या होगा, निर्धारित होगा। तो मूल्य कितना निर्धारित होगा, यहां से इधर को लाइन मिलाएंगे, ठीक है, और ये हो गया पी। तो ओ एन जब वस्तु की मांग और पूर्ति क्या है, बराबर हो रही है ई बिंदु पर, तो उसमें प्राइस निर्धारित हो गया कितना, ओ से लेकर और पी तक, और मात्रा आ गई ओ से लेकर एन तक। अब देखिए ये तो उद्योग ने प्राइस क्या कर दिया, निर्धारित कर दिया, और नीचे जो फर्म है इसी प्राइस पर क्या करेंगी, वस्तु को बेचने का काम करेंगी। वस्तु कहाँ बनेगी, टॉर्च कहाँ बनेगी, फैक्ट्री में बनेगी। तो फैक्ट्री ने पहले मूल्य निर्धारित कर दिया, बाजार की क्या कर दी, डिमांड और सप्लाई को देख लिया, ओके, उसके बाद मूल्य निर्धारित हो गया ओपी, और इसी कीमत पर जो फर्में हैं वो सारे क्या करेंगे, वस्तुओं को या फिर टॉर्च को बेचने का काम करेंगे। लेकिन यहाँ पर है कि मांग पूर्णतः लोचदार होती है, ठीक है। अब इसी को हम इसी एक पैनल को यहाँ पे आगे ले लेते हैं, दूसरा रेखा चित्र इसको ले लेते हैं, यहाँ पे एक्स हो गया, यहाँ पे ओ, ओ हो गया और यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम ले लेते हैं क्या, वस्तु की मात्रा, ठीक है, वस्तु की मात्रा, और इस पे हमारा कीमत ही आएगा जो हमारा वाई अक्ष है, ठीक है जी। अब ये जो प्राइस है इसी लाइन को थोड़ा आगे कर लेते हैं, ओके, और यहाँ पे लिख दिया हमने ये भी प्राइस है। तो इस प्रकार से ये उसी कीमत पे बेचेगा कि जो कीमत संतुलित कीमत आ रही है। ये हो गया मांग वक्र डी डी, ओके जी। तो ये एक व्यक्तिगत फर्म का, एक फर्म का ये मांग वक्र आपको दर्शाया जा रहा है। उद्योग ने क्या कर दी, कीमत तय हो गई ओपी, ठीक है। अब यहाँ से जो कीमत मिली वही कीमत हमने इसको अगला पैनल यहाँ से आगे लेंगे और वही प्राइस ये हो गया, ठीक है, प्राइस है ओपी, ओके, ठीक है। और ये डी डी ये पड़ी वाली रेखा कैसी है, एकदम से लेटी हुई है, हॉरिजॉन्टल है, ओ एक्स अक्ष के समांतर, ओके। अब यहाँ पे देखिए कीमत तो वही है। अब देखिए यहाँ पर वस्तु बिकती है, मांग है उसकी ओ एन, प्राइस कितना है ओ पी वन, ठीक है। डिमांड बढ़ती है, आगे की ओर जाएगी, ये हो गई एन वन, प्राइस कितना है ओ पी, अर्थात प्राइस वही है। डिमांड घटती है, पीछे आई और एन टू हो गई, कीमत कितनी है उतनी है। अर्थात जो फर्म है वह जो कीमत प्राप्त करती है वह किससे करती है, वह उद्योग से करती है, ठीक है। और उद्योग द्वारा जो कीमत यहाँ पर ओपी निर्धारित की गई है उसी प्राइस पर जो फर्म है वस्तुओं को बेचने का काम करती है, इसलिए कहते हैं इसका मांग वक्र पूर्णतः लोचदार होता है। और ऐसी स्थिति में जो पड़ी लाइन है इसको कह सकते हैं A R is equal to M R, ठीक है, कि जो एवरेज रेवेन्यू है, औसत संप्राप्ति और सीमांत संप्राप्ति ऐसी स्थिति में क्या होती है, समान होती है। इतनी बात तो क्लियर हो गई। अगली बात करते हैं कि जो उद्योग होता है वो क्या करता है, कीमत का निर्धारण करता है, ठीक है। ये प्राइस मेकर होता है, कीमत को निर्धारित करने वाला होता है उद्योग, तो इसको कहते हैं प्राइस मेकर, ठीक है। और जो फर्म जो मैंने दी बताई यहाँ पे, कीमत सीधे यहां से जब यहाँ पे निर्धारित होती है तो वही कीमत फर्म को मिलेगी। तो फर्म कीमत का निर्धारण नहीं करती है, कीमत का निर्धारण करने में फर्म का किसी भी प्रकार का योगदान नहीं होता है, ठीक है। वह कीमत को निर्धारण करने के लिए कोई पॉलिसी नहीं बनाती है, इसलिए ये है प्राइस मेकर। कौन है प्राइस मेकर? उद्योग, price P R I C E maker, M A K E R, ये प्राइस मेकर हो गया। और दूसरा आएगा P R I C price taker, P A price को स्वीकार करने वाला, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है कि कीमत को निर्धारित करने वाला होता है उद्योग और ठीक है, और स्वीकार करने वाला होता है फर्म, ओके, जिसे कहते हैं प्राइस टेकर। तो इस प्रकार से ये मैंने आपको यहाँ पे रेखा चित्र के द्वारा भी बतला दिया कि कीमत एक समान होती है क्योंकि उद्योग कीमत को निर्धारित करता है और फर्म जितनी चाहे उतनी मात्रा में इसी कीमत पर वस्तु को बेच सकती है। अब फर्म को लगता है, जैसे हमने यहाँ बताया कि फर्मों का स्वतंत्र प्रवेश, फर्म को लगता है कि मुझे लाभ हो रहा है तो मार्केट में रहेगी, वस्तु को बेचने का काम करेगी। और यदि फर्म को लगता है कि मुझे घाटा हो रहा है तो बाजार से जा सकती है, ठीक है, फिर कोई नई फर्म आ सकती है। लेकिन प्राइस क्या रहेगा, एक समान ही रहेगा। आप जानते हैं जब मार्केट के अंदर जब कोई वस्तु बेची जाती है, अगल बगल सारे दुकानदार क्या है बैठे हुए हैं, एक ही वस्तु को बेच रहे हैं, तो आपने व्यवहारिक जीवन में देखा होगा किसी दुकानदार के यहाँ बहुत भीड़ लगी रहती है और किसी क्या होती है, भीड़ रहती ही नहीं है। तो इसके लिए कई दशाएं, उसका व्यवहार भी डिपेंड करता है, ओके, कि वह जो वस्तु को बेच रहा है उसका व्यवहार कैसा है, और ये क्या कर रहा है, अपनी वस्तु को बेच रहा है, टॉर्च को बेचने का काम कर रहा है, फिर अकड़ रहा है, ठीक है, आपको लेना है तो लीजिए, नहीं तो आगे चले जाइए। तो ग्राहक को पता है कि बगल में दूसरा भी है उसी प्राइस में बेच रहा है, तीसरा भी है, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ठीक है, सैकड़ों की संख्या बैठे हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में वही फर्म लाभ कमाएगी कि जिसके विक्रेता को क्या हो, व्यवहार कुशल हो। या अगली कंडीशन क्या हो सकती है कि उसकी जो फर्म हो सकती है वो सीधे किनारे में लगी हो, किसी गली मोहल्ले में लगी हो, तो उसकी की विक्रय जो होगी या उसका जो विक्रय प्राप्तियां होंगी वो कम होगी, वहां लोग कम जाएंगे, ठीक है। और जो एकदम से फ्रंट पे होगा मार्केट, आप देखते हैं कि जिसकी दुकानें फ्रंट मार्केट होती है वहां पे लोगों की खूब भीड़ लगी रहती है। तो इस प्रकार से क्या हो जाता है कि फर्म को लाभ और हानि का पता तभी तो चलता है, वरना तो कीमत तो एक ही है सारे बाजार के अंदर, तो फर्म आएंगे और जाएंगी। अरे और जब आ गई तो जब कीमत एक ही है उसी को बेचना है तो रहेगी, लेकिन कंडीशन क्या है कि कौन पोजीशन पे कहाँ कौन बैठा हुआ है, कि लोकेशन कहाँ है उसकी, मार्केट के बीच में है या कि मार्केट के किनारे में है या किसी गली में है, ठीक है, उसका व्यवहार कैसा है, ठीक है, उसको या उसकी दुकान को सजाने का क्या तरीका है उसका, ठीक है, ये सारी चीजें करती हैं डिपेंड किस पे, फर्म पे। इसलिए कोई फर्म ज़्यादा लाभ कमा लेती है तो बाजार में टिकी रहती है, एक ही स्थान पे रहती है। और जो फर्म क्या हो सकती है जिसका व्यवहार कुशल नहीं है या किसी अन्य दूरी जगह पर उसकी दुकान स्थित है, ठीक है, उसकी बिक्री नहीं होती है, तो क्या करता है, अपना बोरा बिस्तर बंद कर देता है और मार्केट से चल देता है कि उसको हानि होने लग, लगती है। तो कोई भी फर्म बाजार में तभी तक रहती है जब तक उसको लाभ होता है। तो दुकानदार का मकसद क्या है, उद्योगों का जो माल मार्केट में आ रहा है उन सब का मकसद क्या है, लाभ कमाना, ठीक है। और लाभ नहीं कमाएंगे तो बाजार में काहे को रहेंगे, ठीक है। हानि कमाने के लिए कोई फैक्ट्री या जो फर्म है वो बाजार में उतरती है, सबको क्या चाहिए, बेनिफिट चाहिए। तो इस टॉपिक में मैंने आपको क्या बताया आज, इस टॉपिक में मैंने आपको बताया कि पूर्ण प्रतियोगिता किसे कहते हैं, उसकी विशेषताएं क्या होती हैं। तो इन विशेषताओं के आधार पर ही क्या कहते हैं, पूर्ण प्रतियोगिता कहते हैं। ये तो संक्षिप्त परिभाषा आई।